हेलो दोस्तों, welcome to our channel Learn with Revant. दोस्तों, यदि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, उनके सैलरी स्ट्रक्चर्स या प्रमोशन के बारे में जानना चाहते हैं, या फिर आप गवर्नमेंट की रिसेंट जो वैकेंसीज आती हैं उनके बारे में जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी दबा लीजिएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे leave encashment at the time of retirement. Retirement के समय सरकारी कर्मचारी को छुट्टियों के कितने पैसे मिलते हैं। एज you know, जब एक सरकारी कर्मचारी या अधिकारी रिटायर्ड होता है सरकारी सेवा से, तो उसको एक लमसम अमाउंट दिया जाता है। उसमें कई कंपोनेंट होते हैं, जैसे Leave Encashment हो गया, ग्रेजुएटी हो गया, पीएफ का पैसा हो गया, कम्यूटेशन हो गया। तो मैंने पिछले वीडियो में आपको इन शॉर्ट बताया था किस किस चीज़ के कितने कितने पैसे दिए जाते हैं। तो आज हम बात करेंगे Leave Encashment के बारे में, या जो छुट्टी का जो नकदीकरण होता है उसके बारे में बात करेंगे कि एक व्यक्ति जब रिटायर्ड या सेवानिवृत्त होता है तो उसको छुट्टियों के कितने पैसे मिलते हैं। पहले पॉइंट में हम जानेंगे अधिकतम कितनी छुट्टियों के पैसे मिलते हैं, यानी मैक्सिमम कितने दिन की छुट्टियां आपके खाते में तब आपको कितने पैसे मिल सकते हैं। दूसरे पॉइंट में हम जानेंगे कौन-कौन सी छुट्टियों के पैसे दिए जाते हैं। तीसरे पॉइंट में हम जानेंगे छुट्टियों के पैसे की गणना, कैलकुलेशन कैसे होती है, विद एग्जांपल्स हम समझेंगे। तो इसलिए आप पूरा वीडियो देखिएगा जिससे आपको एंड में कोई भी कंफ्यूजन ना बचे। पहले पॉइंट में हम जानेंगे अधिकतम कितनी छुट्टियों के पैसे मिलते हैं। कोई भी सरकारी कर्मचारी जब रिटायर्ड होता है तो उसके खाते में जितनी भी छुट्टियां होती है उसके एवज में उसकी तनख्वाह के अनुसार उसे पैसे दिए जाते हैं। जितना एक कर्मचारी एम्प्लॉय का पे होता है उसके हिसाब से एम्प्लॉय की जो बची हुई छुट्टियां होती है उसके अकाउंट में उसके उसको पैसे दे दिए जाते हैं। किसी भी सरकारी कर्मचारी या अधिकारी को अधिकतम 300 दिन की छुट्टियों के पैसे दे होते हैं। जो मैक्सिमम 300 डेज की सीलिंग है या लिमिट है या कैप होती है कि 300 दिन तक की छुट्टियों के ही आपको पैसे मिलते हैं। उससे अधिक यदि आपके खाते में छुट्टियां हैं तो भी आपको 300 दिन तक की छुट्टियों के पैसे दिए जाते हैं। सेकंड पॉइंट में हम जानेंगे कौन-कौन सी छुट्टियों के पैसे दिए जाते हैं। सरकारी कर्मचारियों या अधिकारियों को अनेक प्रकार की छुट्टियां मिलती है, जैसे कि LAP leave on average pay, LHAP leave on half average pay जिसे मेडिकल लीव कहा जाता है, फिर CL जिसे कैजुअल लीव कहते हैं, फिर ML maternity leave, PL paternity leave, EOL extra ordinary leave. तो ये अन्य प्रकार की उनको छुट्टियां मिलती है। लेकिन Retirement के समय मात्र दो प्रकार की छुट्टियों के पैसे दिए जाते हैं। ये अन्य प्रकार की लीव्स होती हैं या छुट्टियां होती हैं जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय या ऑफिसर अवेल कर सकते हैं, जिसका मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कितने दिन की छुट्टियां आपको मिलती है और कैसे आपको अवेल करनी है। लेकिन जो छुट्टियों का नकदीकरण होता है या फिर जो Leave Encashment होता है वो दो प्रकार की छुट्टियों का ही होता है। पहला होता है LAP leave on average pay, जिसे PL भी कहते हैं, पेड लीव। और पेड लीव हर साल में दो किश्तों में दी जाती है, जनवरी और जुलाई में 15-15 दिन की। टोटल एक साल में 30 दिन की LAP या लीव ऑन एवरेज पे या पेड लीव दी जाती है।
सेकंड होती है L H A P, leave on half average pay, या जिसे लोग आम भाषा में मेडिकल लीव के नाम से जानते हैं। जब भी कोई व्यक्ति बीमार होता है तब वह जब सिक मेमो देता है या कोई भी अप्लाई करता है छुट्टी के लिए, मेडिकल पर्पज़ के लिए, तो उसकी एल एच ए पी ही डिडक्ट होती है। L H A P leave on half average pay यानी कि 30 दिन की छुट्टियाँ यदि आपकी कटती है तो आपको 15 दिन का वेतन मिलता है, आधे पैसे दिए जाते हैं एल एच ए पी के केस में। तीसरे पॉइंट में हम जानेंगे छुट्टियों के पैसे की गणना, कैलकुलेशन कैसे होती है। लीव Encashment की गणना कर्मचारी के मूल वेतन, बेसिक पे व महँगाई भत्ते पर निर्भर करती है। जब भी लीव Encashment होता है तो जो भी एम्प्लॉय जब रिटायर्ड होता है उस महीने की उसकी बेसिक पे क्या है और उस टाइम डीए का रेट क्या है, इस पर डिपेंड होती है। यदि किसी कर्मचारी के खाते में 300 LAP या पीएल है, 300 लीव ऑन एवरेज पे या पेड लीव है, तो उसे पूरे 300 दिन की छुट्टियों के पैसे मिलते हैं। यदि 300 उसके पास पेड लीव है तो 300 दिन की छुट्टियों के पैसे उसको पूरे मिल जाएँगे, और 300 से ज़्यादा है तो भी 300 दिन के ही मिलेंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि 300 दिन की मैक्सिमम लिमिट है। यदि किसी कर्मचारी के खाते में 200 पेड लीव है, पीएल है, तो फिर उस कर्मचारी का एलएचएपी मेडिकल लीव देखी जाती है, एवं यदि कर्मचारी के खाते में 200 LHAP है तो उसे पूरे 300 दिन की छुट्टियों के पैसे मिल जाते हैं। यदि पेड लीव या लीव ऑन एवरेज पे कम है तो उसमें मेडिकल लीव भी मिला ली जाती है। एग्जाम्पल से हम समझेंगे। कर्मचारी का नाम है एक्स और basic pay at the time of retirement साठ हज़ार हमने सपोज की है। एक एक्स नाम का एम्प्लॉय है जिसकी जो बेसिक पे या मूल वेतन है Retirement के समय वो है साठ हज़ार के करीब। Rate of DA at the time of retirement सत्रह परसेंट हमने सपोज किया है जो अभी चल रहा है, तो साठ हज़ार का सत्रह परसेंट डीए निकालोगे तो दस हज़ार दो सौ रुपये उसका डीए हो जाएगा। यानी एक एक्स नाम का एम्प्लॉय है जिसकी बेसिक पे मूल वेतन साठ हज़ार रुपये है और डीए दस हज़ार दो सौ रुपये है, तो टोटल एमोल्यूमेंट्स या सैलरी हो जाएगी साठ हज़ार प्लस दस हज़ार दो सौ, यानी सत्तर हज़ार दो सौ रुपये हमारे पास टोटल आ जाएगा। पर डे सैलरी होगी वो सत्तर हज़ार दो सौ को जब हम तीस से डिवाइड करेंगे तब हमारे पास पर डे की सैलरी आ जाएगी। एक दिन की उसकी कितनी वेतन होगी, बेसिक पे प्लस डीए, तो सत्तर हज़ार दो सौ को हम तीस से डिवाइड करेंगे तो तेईस सौ चालीस रुपये उसकी पर डे की सैलरी आ जाएगी। और पर डे की सैलरी हमने इसलिए निकाली है कि जब हम छुट्टियों से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन सौ छुट्टियाँ, दो सौ छुट्टियाँ जितनी भी है जब मल्टीप्लाई करेंगे तो पर डे की सैलरी मस्ट है। हाफ एमोल्यूमेंट्स या सैलरी कितनी होगी, सत्तर हज़ार दो सौ को जब आप डिवाइड कर दोगे दो से तो आपके पास हाफ एमोल्यूमेंट्स आ जाएगी, पैंतीस हज़ार एक सौ रुपये उसकी हाफ सैलरी हो जाएगी। हाफ सैलरी हमें इसलिए चाहिए रहेगी क्योंकि जब हम लीव ऑन हाफ एवरेज पे कैलकुलेट करेंगे तो उस समय हाफ एमोल्यूमेंट्स या हाफ सैलरी जरूरी है। पर डे सैलरी जो हाफ सैलरी रहेगी वो रहेगी ग्यारह सौ सत्तर रुपये। हाफ डे जो सैलरी रहेगी वो रहेगी इलेवन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़। अब हम केस वन समझेंगे। केस वन में एम्प्लॉय के खाते में 300 डेज, 300 दिन की LAP, leave on average pay या पेड लीव है।
और 100 दिन की उसके पास मेडिकल लीव या लीव ऑन हाफ एवरेज पे बची हुई है। इस केस में कर्मचारी के खाते में LAP या PL 300 दिन है, 300 डेज है, तो कर्मचारी को अधिकतम 300 दिन के पैसे मिल जाएंगे। अब यहाँ पे LAP साढ़े तीन सौ दिन होती तो भी उसको 300 दिन के ही पैसे मिलते, यानी यदि कर्मचारी के पास 300 दिन की LAP या लीव ऑन एवरेज पे या पेड लीव है तो उसको पूरे 300 दिन के पैसे मिल जाएंगे। 300 दिन छुट्टियां हो गई, then into per day की जो सैलरी हमने निकाली थी तेईस सौ चालीस रुपये उसकी पर डे की सैलरी हो गई और 300 दिन उसकी लीव्स हो गई या छुट्टियां हो गई, तो is equal to सात लाख दो हज़ार रुपये उसकी टोटल लीव Encashment बनेगी इस केस के अंदर जब उसकी 300 दिन की छुट्टियां बची हुई है। तो 300 इंटू पर डे की जो सैलरी हम निकालेंगे उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास उसकी टोटल लीव Encashment आ जाएगी। अब हमारे पास केस टू आता है, LAP या PL हमारे पास रहती है ढाई सौ, टू फिफ्टी हमारे पास पेड लीव या लीव ऑन एवरेज पे है। LHAP या medical leave, leave on half average पे जो आधी मैंने बताई है वो डेढ़ सौ है और लीव ऑन एवरेज पे या पेड लीव ढाई सौ है। तो इस केस में कैलकुलेशन थोड़ी अलग होगी। इस केस में कर्मचारी के खाते में LAP PL ढाई सौ है तो कर्मचारी को ढाई सौ दिन LAP या PL के पैसे मिल जाएंगे। जो LAP है, लीव ऑन एवरेज पे या पेड लीव है, उसका कैलकुलेशन तो एज it is हो जाएगा। ढाई सौ दिन उसके पास PL है इंटू तेईस सौ चालीस पर डे सैलरी, then पाँच लाख पचासी हज़ार रुपये, five lakh eighty five thousand rupees को उसको पेड लीव के पैसे मिल जाएंगे। अब कर्मचारी 50 दिन LHAP, leave on half average पे या मेडिकल लीव के बदले में पैसे ले सकता है। अब यहाँ पे कैलकुलेशन थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है कि जितनी भी उसके पास पेड लीव थी या लीव ऑन एवरेज पे थी उसका उसने कैलकुलेशन निकाल लिया। अब मैक्सिमम 300 डेज की वो छुट्टियों के पैसे ले सकता है, तो पेड लीव उसके पास 250 थी तो 250 ले ली। अब 50 दिन की वो और ले सकता है लीव Encashment. अब उसके पास 50 दिन बचते हैं लीव ऑन हाफ एवरेज पे के, जिसके बदले में पैसे आधे दिए जाते हैं। अब 50 दिन उसके पास leave on half average pay के बचे, इंटू इलेवन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ कर दिया। ये हाफ डे की सैलरी है। मैंने आपको बताया ना लीव ऑन एवरेज पे के पूरे पैसे कैलकुलेट होते हैं, पूरी सैलरी होती है, लेकिन लीव ऑन हाफ एवरेज पे के आधे पैसे मिलते हैं। तो 1170 को मैं 50 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास अट्ठावन हज़ार पाँच सौ रुपये आ जाएंगे लीव ऑन हाफ एवरेज पे का लीव Encashment. तो पाँच लाख पचासी हज़ार तो पेड लीव के हो गए और अट्ठावन हज़ार पाँच सौ मेरे पास हो गए लीव ऑन हाफ एवरेज पे के। टोटल लीव Encashment हम समझेंगे पाँच लाख पचासी हज़ार ढाई सौ दिन की PL या LAP के मिल गए, प्लस अट्ठावन हज़ार पाँच सौ रुपये पचास दिन के लीव ऑन हाफ एवरेज पे या मेडिकल लीव के मिल गए, तो टोटल कितने हो गए छः लाख तिरालीस हज़ार रुपये उसका total amount of leave encashment हो गया। तो दोस्तों यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.